हम इन तैरो टारिटर और इन अस्ट्रोड़ों वेलकम तो स्राइड और मैं तैरोरी दीच अश्डर को आपप 1 या ने कि प्रण जेकर अनध से लेकर उनने से तम्हर तक का साप्ताहिक लशिकल यह एक general reading है और zodiac sign पर based है यानि कि birth date के हिसाब से आपकी जो भी राशी बनती है उस हिसाब से आप इस राशी पिल को देखिए अगर आपको आपका zodiac sign नहीं पता है तो सभी zodiac signs के list description box में है आप वहाँ से अपना zodiac sign चेक कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं पाइसेज राशी के लिए professional life के लिए card है six of ones तो पाइसेज एक बहुत ही अच्छा वीग रहेगा प्रोफेशनली success and contentment are coming your way तो कहीं interview दिया था तो उसका result आपके favor में आ सकता है कोई नही job offer आ सकती है आपको कोई नया project मिल सकता है कोई नई business offer आ सकती है तो एक बहुत ही अच्छा time period रहेगा career advancement के लिए एक बहुत ही अच्छा week रहेगा आपके लिए आपको अपनी past efforts का result मिल सकता है या आपको आपके काम के लिए recognition मिल सकता है आपके लिए personal life के लिए card है strength तो अगर आपकी relationship में कुछ challenges चल रहे हैं तो ज़रूरत है strong बने रहने की give up करने का time नहीं है बलकि चीजों को diplomatically handle करने का time है तो चीजों को प्यार से handle करें थोड़ा प्यार से चीजों को manipulate करें तो चीजें आपके favor में resolve हो जाएंगे अपने आप पर भरोसा रखिए doubts में मत जाएं, fears में मत जाएं बलकि एक delicate ढंक से चीजों को handle करें आपके लिए guidance card है full moon in Sagittarius और card का message है look at the bigger picture तो किसी situation को लेकर कि आप बहुत ज़्यादा tense हो रहे हैं, बहुत stressed out हो रहे हैं तो आपके लिए advice है कि घब्राने की ज़रुरत नहीं है चीजों को carefully analyze करना अच्छी बात है लेकिन over analyze करना भी stress का कारण बन सकता है तो घब्राएं मत बलकि एक higher perspective से चीजों को देखें जो भी होगा आपके बहुतरी के लिए होगा ये faith रखें जो भी outcome रहेगा that will be for your betterment तो अपने plans को देखें जहां पर चीजों को analyze करने की ज़रुरत है improvement करने की ज़रुरत है improve करें लेकिन घब्राएं मत stressed out मत हो frustrated मत हो आपके लिए angels का message है big happy changes बहुत ही एक बहुतरीन कार्ड है कोई बड़े और कोई बहुत important changes आने वाले हैं आपके life में जल्दी है and they are going to be a very happy changes जो कि आपके life के लिए बहुत अच्छी होंगे आपके betterment में होंगे अब किसी भी area में changes आ सकती है professional life में या personal life में be in gratitude and be open to receiving those changes तो ये था कमी भी का आपका सब्ताहिक लाशी पड़ comment section में comment करके मुझे जरूर पताएं कि आप इससे कितना resonate कर पाएं और अगर वीडियो पसंद आया हो तो like, comment और share करें and to see more such videos please subscribe to my channel and do not forget to hit the bell icon so that you get notified every time I post a new video until my next video bye and take care